Hello everyone and welcome to my channel my classroom. और यहाँ हम पढ़ रहे हैं हिंदी और ENGLISH. अभी इस सीरीज़ में हम पढ़ रहे हैं क्लास थ्री, क्लास थर्ड के लिए और NCERT द्वारा प्रिस्क्राइब्ड बुक ये है Marigold और ये NCERT books है, बुक है क्लास थर्ड के लिए। तो अभी तक हमने कुछ एक दो लेसन इस Marigold बुक से पढ़ लिए हैं। तो चलिए आज हम पढ़ते हैं the yellow butterfly. Yellow butterfly, बच्चों आपने बहुत तरह की बटरफ्लाइज देखी होंगी, है ना। बटरफ्लाई का जब भी हम नाम सुनते हैं बटरफ्लाई का तो it means कि बहुत सारे रंग बिरंगी छोटी छोटी बटरफ्लाई, ठीक है, जो उड़ती रहती है। फूलों, जहाँ भी फूल होते हैं वहाँ सब जगह बटरफ्लाई आ ही जाती है और बटरफ्लाई मतलब बहुत ही रंग बिरंगी होती है, ठीक है। तो और सभी को बटरफ्लाई देखने में बहुत अच्छी लगती है। तो आज का जो हमारा लेसन है ये है yellow butterfly. So it means ये एक पीले रंग की बटरफ्लाई के बारे में ये वाली हमारा आज का लेसन है। तो चलिए देखते हैं इस Yellow Butterfly ने क्या किया या क्या हुआ इस लेसन में। A yellow butterfly flew around in Sonu's garden. साथ में जो भी डिफ़िकल्ट वर्ड्स आएंगे उनको भी हम साथ में उनको समझने की और उनका मीनिंग समझने की कोशिश करते रहेंगे। A yellow butterfly flew around in Sonu's garden. Flew, flew का मतलब होता है, फ्लू है पास्ट वर्ड फ्लाई का, यानी सेकंड फॉर्म है फ्लाई का। फ्लाई, फ्लू, फ्लू मतलब उड़ गई थी, मतलब जो काम पास्ट में हुआ था। अ Yellow Butterfly, एक पीले रंग की बटरफ्लाई सोनू के गार्डन में फ्लू अराउंड, सोनू के गार्डन के आसपास या उसके आसपास उड़ी थी, ठीक है। Sonu saw the butterfly, Sonu ने बटरफ्लाई को देखा था। He ran to catch it, catch मतलब पकड़ना, वो भागा उसको पकड़ने के लिए, किसको? Yellow Butterfly को। The butterfly flew to the rose bed. Rose bed, यहाँ पर इस बेड ये बिल्कुल ऐसे ही होता है जैसे हमारे घर में बेड होता है, बट यहाँ पर है रोज़ बेड। इसका मतलब है कि वहाँ पर बहुत सारे रोज़ थे और मतलब एक बेड जैसा, ऐसा अगर आप देखो तो ऐसा लगता है एक बेड है रोज़ का, यानी गुलाब का। तो butterfly flew to the rose bed, but butterfly जो एक रोज़ बेड था, मतलब बहुत सारे जहाँ पर रोज़ थे वहाँ उड़ी। It sat on a red rose, और ये एक लाल रंग के गुलाब के ऊपर जाकर बैठ गई। Now I can catch it said Sonu. अब सोनू ने कहा कि अब तितली बैठ गई है तो अब मैं इसको पकड़ लेता हूँ, मैं इसको पकड़ सकता हूँ। I can मतलब मैं ये काम कर सकता हूँ, तो I can catch it He walked slowly and silently to catch the butterfly. Slowly मतलब बहुत धीरे से एंड साइलेंटली एकदम चुपके से कि बिल्कुल भी आवाज़ ना हो। वो बहुत धीरे से और चुपके से बटरफ्लाई यानी तितली को पकड़ने के लिए उस तरफ उसने वॉक किया, उस तरफ चला। He came closer closer and still closer, मतलब वो इतनी धीरे धीरे जा रहा था उसको पकड़ने के लिए, धीरे धीरे और उसके बिल्कुल पास में और पास और पास बटरफ्लाई के आ रहा था। बट then ओ अब क्या हुआ? Off flew the butterfly. But जैसे ही वो उसके पास में पास में और पास में आ रहा था, बटरफ्लाई उड़ गई। Where did the butterfly go? Butterfly कहाँ उड़ गई, कहाँ चली गई थी? Near the garden was a pond, मतलब उसका जो गार्डन था उसके पास में ही एक पॉन्ड था, यानी छोटा सा तालाब था। In the pond was a white lotus, और उस पॉन्ड में एक वाइट यानी सफ़ेद रंग का लोटस का फूल था। Around it grew round leaves, और उसके चारों तरफ राउंड राउंड यानी गोल गोल पत्तियां थी। They floated in the water, और जो फ्लोट मतलब फ्लोट मतलब तैरना, जो पानी पर तैर रही थी। क्या पत्तियां। The butterfly sailed on a floating leaf, तो बटरफ्लाई एक फ्लोटिंग लीफ यानी जो पत्ती तैर रही थी उस पर सेल करने लगी। <clears throat> Sorry, cell का मतलब होता है ये सेल, सेल का मतलब होता है जब कोई चीज़ पानी के ऊपर तैरती है, ठीक है, तो उसको कहते हैं तैरती है। और मतलब जब कोई चीज़ जैसे आ, शिप सेल करता है मतलब वो ट्रैवल करता है, ठीक है, तो बटरफ्लाई उस फ्लोटिंग लीफ पर ट्रैवल कर रही थी क्योंकि वो पत्ती शायद हवा से ऐसे हिल रही थी इधर उधर, और बटरफ्लाई जब उसके ऊपर बैठ गई तो वो भी उसके साथ ट्रैवल करने लगी। Sonu went splash into the water. Splash करते हैं मतलब जैसे आप पानी में जब हम स्विमिंग के लिए जाते हैं तो हम ज़ोर से कूदते हैं और एक बहुत छपाक से आवाज़ आती है, तो उसको कहते हैं स्प्लैश, एक ज़ोर से आवाज़ आनी। तो सोनू पानी में वेंट मतलब एक ज़ोर से वो पानी के अंदर गया and off flew the butterfly, और बटरफ्लाई दोबारा से उड़ गई। यहाँ बटरफ्लाई फिर से उड़ गई। वेयर वॉज it, अब कहाँ गई, मतलब तितली कहाँ है, कहाँ थी। सोनू लुक्ड अप, सोनू ने ऊपर देखा, लुक्ड अप मतलब ऊपर देखा। He looked down, उसने नीचे देखा। Near the wall was a peach tree, और वहीं दीवार के पास एक पीच का ट्री था, एक पेड़ था। It had pink flowers, उसमें पिंक कलर के फ्लावर्स थे। The butterfly sat on a pretty flower, और बटरफ्लाई एक बहुत ही प्रेटी यानी सुंदर से फूल के ऊपर बैठ गई। I can catch you shouted Sonu. अब सोनू दोबारा से शाउटेड चिल्लाया, मैं तुम्हें पकड़ सकता हूँ। He climbed up the tree और वो पेड़ के ऊपर चढ़ा। अप मतलब ऊपर, क्लाइंब मतलब चढ़ना। अप अप ही क्लाइम्ड, ऊपर ऊपर ही वो चढ़ता रहा। But back it flew down from the tree और दोबारा से तितली पेड़ के नीचे आकर ऐसे उड़ गई। Sonu jumped down too, Sonu भी नीचे कूद गया। जम्प्ड मतलब कूदना, डाउन मतलब नीचे। सोनू भी नीचे कूद गया। He chased the butterfly, उसने चेज मतलब बटरफ्लाई का पीछा किया। जब हम किसी चीज़ को, जैसे आप अपने फ्रेंड्स के साथ पकड़म पकड़ाई खेलते हो, ठीक है, और किसी को पकड़ने के लिए भागते हो तो आप उसको चेज कर रहे हो। जैसे बटरफ्लाई आगे आगे और सोनू पीछे पीछे। He chased the butterfly, उसने बटरफ्लाई का पीछा किया। फ्रॉम the रोज, गुलाब से, टू the lotus, कमल तक, and up the peach tree और पीच ट्री तक। But he could not catch the butterfly, but वो बटरफ्लाई को कैच नहीं कर सका। Sonu could not see it at all, Sonu बिल्कुल भी उसे नहीं देख सका, किसी बटरफ्लाई को। He looked everywhere, उसने सब तरफ देखा। एवरीवेयर मतलब सब तरफ देखा। At last he saw the butterfly, at last मतलब आखिर में उसने बटरफ्लाई को देखा। There was big spider's web in the peach tree, तो पीच ट्री पर एक बड़ी स्पाइडर का वेब था, ठीक है, स्पाइडर का एक बड़ा सा वेब था। The butterfly was caught in the spider's web. Butterfly जब पेड़ से उतर रही थी, मतलब नीचे की तरफ उड़ी, तो वो वहाँ उसमें वेब में पकड़ी गई, ठीक है, वॉज कॉट मतलब उसमें पकड़ी गई। It looked sad as it tried to escape, और बहुत दुखी दिखा रही, it looked sad मतलब बहुत दुखी दिख रही थी जैसे उसने बचने की कोशिश की। It fluttered it wings, it flutter मतलब जैसे वो अपने पंखों को ऐसे ऐसे कर रही थी, उसको कहते हैं फ्लटर करना, ठीक है, उसके पंख मतलब हिल रहे थे बहुत। It twisted and turn, उसने बहुत अपनी मतलब ट्विस्टेड मतलब इधर से इधर ऐसे टर्न किया, ट्विस्ट किया अपने आप को कि मैं किसी तरह से इसमें से निकल जाऊं। But it could not escape, but it could not मतलब तितली उसमें से बच नहीं पाई, एस्केप बचना। The spider's web held it tight, spider के वेब ने, ठीक है, मतलब उसने आ, मकड़ी के जाले ने, वेब मतलब जाला, उसको बहुत टाइट से पकड़ लिया।
पुअर बटरफ्लाई, बेचारी butterfly. In the middle of the web was a big spider. और उसके बीच में जो जाला था उसके बिल्कुल बीच में एक बहुत बड़ा सा स्पाइडर था। It looked hungry, वो बहुत भूखा था, भूखा दिख रहा था। It wanted to catch the butterfly, और वो बटरफ्लाई को पकड़ना चाहता था। Closer and closer crawled the black spider. Crawl, crawl मतलब जब छोटे बच्चे होते हैं तो जब वो अपने दोनों हाथों और दोनों पैरों पर एक साथ चलते हैं ऐसे, तो उसको कहते हैं क्रॉल करना। तो ब्लैक स्पाइडर बहुत क्लोजर और पास में और पास में, मतलब तितली के पास में क्रॉल करने लगा था। Before the hungry spider could grab it, but वो जो भूखा स्पाइडर उसको ग्रैब मतलब ऐसे पकड़ना, ग्रैब मतलब पकड़ना, पकड़ सकता। सोनू रैन, सोनू भागा, and he caught the butterfly, और उसने बटरफ्लाई को कॉट मतलब पकड़ लिया। It was so pretty, ये बहुत सुंदर थी। It had black spots on its yellow wings, और उसके येलो विंग्स यानी पीले पंखों पर ब्लैक कलर के स्पॉट्स थे। Sonu loved the little butterfly, Sonu को छोटी बटरफ्लाई बहुत पसंद थी। But it looked sad in Sonu's hand, but butterfly तो सोनू के हाथ में बहुत दुखी दिख रही थी। Sonu wanted it to be happy, Sonu इसे बहुत हैप्पी देखना चाहता था। Oh said go said Sonu, fly away. Sonu उसको, क्योंकि तितली बहुत दुखी थी, सोनू ने उसको बोला गो, जाओ, फ्लाई अवे, उड़ जाओ। He let the butterfly go, उसने बटरफ्लाई को उड़ने के लिए छोड़ दिया। It sat on the red rose, तो बटरफ्लाई कहाँ जाकर बैठी? एक रेड रोज पर। It flew to the peach tree, और फिर से दोबारा से पीच ट्री पर जाकर बैठ गई। And then sailed on a lotus leaf, और फिर लोटस की जो पत्ती भी थी उस पर दोबारा से ट्रैवल करने लगी। It flew merrily from flower to flower, merrily मतलब हैप्पीली, मतलब बहुत खुश थी और बहुत खुश होकर एक फूल से दूसरे फूल तक उड़ती रही। Sonu watched it fly and fly, Sonu उसको उड़ते हुए देख रहा था, मतलब वो यहाँ से उड़ी फिर वहाँ उड़ी। The butterfly flew all around Sonu's garden, तितली इतनी खुश थी कि वो सोनू के गार्डन में सब तरफ उड़ती रही। Happy and free once again, दोबारा से हैप्पी होकर और खुश होकर और फ्री यानी एकदम आज़ाद से एक बार फिर से वो आज़ाद हो गई और वो बहुत खुशी से उड़ रही थी।
इसको लिखा है नीलिमा सिन्हा ने। किसको? The little butterfly को। ठीक है बच्चों, तो I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। कुछ भी अगर आपको समझ में नहीं आता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम इसको दोबारा से पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो और अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और इंतज़ार कीजिए अगले वीडियो का, न्यू वर्ड्स और कुछ एक्सरसाइज पढ़ने का, सीखने का। तब तक के लिए मेरा चैनल देखते रहिए और सीखते रहिए। Bye bye.